नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में एक बार फिर से। तो दोस्तों, जो हमारे चैनल पर साइंस की सीरीज चालू है उसका हमारे यहाँ पास अगला पार्ट है और उसके साथ साथ दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। क्वेश्चन अच्छे हैं और आपको अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। तो आपकी स्क्रीन के सामने दोस्तों यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, आंसुओं में कौन सा पदार्थ घुला रहता है? दोस्तों यहाँ पर आपको ग्रीन दिख ही रहा होगा, सामान्य नमक जो है ये हमारा आंसुओं में जो पदार्थ है वह घुला रहता है। उसके साथ साथ दोस्तों जो अगला क्वेश्चन है, लोहे पर जंग लगती है फेरिक ऑक्साइड से, जलयोजित फेरस तथा फेरिक ऑक्साइड से, क्षारीय फेरस एवं फेरिक कार्बोनेट से। तो दोस्तों ये जो सभी हैं इनसे हमारे लोहे पर जो है जंग लगती है। तो दोस्तों हमारे सामने अगला जो क्वेश्चन है, इंसुलिन की खोज किसने की थी? बेंटिंग ने, डोमेक ने, रोनाल्ड रॉस ने या फिर हार्वे ने? तो दोस्तों जल्दी से बताइए। तो यहाँ पर जो दोस्तों इंसुलिन की खोज थी वह हमारे बेंटिंग ने की थी, यानी कि फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है वह आपका सही है। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, वनस्पति तेलों को घी में परिवर्तित किया जाता है ऊष्मा उपचार से, हाइड्रोजनीकरण द्वारा, ऑक्सीजन द्वारा या फिर एंजाइमों के द्वारा। तो दोस्तों ये एक अच्छा क्वेश्चन है। वनस्पति तेलों को घी में परिवर्तित किया जाता है किसके द्वारा दोस्तों? हाइड्रोजनीकरण के द्वारा। जो आपका सेकंड वाला ऑप्शन है वह सही है। निम्नलिखित में से कौन सी एक मिश्र धातु है? जस्ता, स्टील, सीसा या फिर एल्यूमिनियम। तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारी स्टील, सॉरी मिश्र धातु है वह है हमारी स्टील। सही आंसर जो है आपका सेकंड सही है। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी गैस नहीं है? भाप, अंगार गैस, प्रोड्यूसर गैस, हास्य गैस या फिर मार्श गैस। जल्दी से बताइए दोस्तों। अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता है तो कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो। तो यहाँ पर दोस्तों जो ईंधन गैस नहीं है वह हास्य गैस जो है वह एक ईंधन गैस नहीं है।
अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व प्रबल क्षारीय ऑक्साइड बनाता है तब ऑक्सीजन में जलता है? दोस्तों जल्दी बताइए। तो इसका जो आंसर है दोस्तों सोडियम। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व प्रबल क्षारीय ऑक्साइड बनाता है तब ऑक्सीजन में जलता है? तो वह है आपका सेकंड वाला ऑप्शन सही है, सोडियम। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, फेदम है, फेदम है यानी कि पूछ रहा है कि जो आपका फेदम है वह क्या है? एक मछली होती है, एक पौधे का नाम है, एक बर्तन को कहते हैं, या फिर एक माप है। फेदम क्या है दोस्तों? आपका फेदम एक माप है, यानी कि जो आपका फोर्थ ऑप्शन है डी वाला वह आपका सही है। फेदम एक माप है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा। रिचल स्केल किसके नापने में प्रयोग होता है? भूकंप की तीव्रता, वायु की गति, समुद्र की गहराई या फिर शरीर का ताप। तो दोस्तों जो आपका रिचल स्केल है वह नापा जाता है भूकंप की तीव्रता से। किसकी? भूकंप, भूकंप की तीव्रता से, यानी कि पहला जो आपका विकल्प है वह सही है। अगला जो क्वेश्चन है, डायनामाइट के आविष्कारक निम्नलिखित में से कौन है? आइंस्टाइन, न्यूटन, अल्फ्रेड नोबेल या फिर मैडम क्यूरी। तो दोस्तों ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। तो जो आपके डायनामाइट के आविष्कारक है वह है अल्फ्रेड नोबेल, याद रखिएगा जो आपका थर्ड वाला ऑप्शन है वह सही है। प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त किया जाता है सोडियम कार्बोनेट से, जिप्सम से, यूरिया से या फिर कार्बन से? जल्दी बताइएगा। तो दोस्तों जो आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस है वह जिप्सम से प्राप्त किया जाता है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे दोस्तों, चिकित्सा व युद्ध में उपयोग के लिए किन किरणों पर नवीनतम अनुसंधान हो रहा है? एक्सरे किरणों पर, लेजर किरणों पर, गामा किरणों पर या फिर कैथोड किरणों पर। दोस्तों ये एक आपका जो है आईएमपी क्वेश्चन है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप देखिएगा एक बार फिर से पढ़िएगा क्वेश्चन। तो यहाँ पर दोस्तों जो चिकित्सा व युद्ध में उपयोग के लिए किन किरणों पर नवीनतम अनुसंधान हो रहा है, तो हमारा जो है दोस्तों लेजर जो किरणें हैं उन पर ये किया जा रहा है। अगला जो क्वेश्चन है, रडार में किस प्रकार की तरंगें होती हैं? विद्युत तरंगें, विद्युत चुंबकीय तरंगें, ध्वनि तरंगें या फिर इन तीनों में से कोई नहीं। तो दोस्तों जो आपका रडार है उसमें आपकी विद्युत चुंबकीय तरंग जो है वह होती हैं।
अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, आकाश के नीले दिखाई देने का मुख्य कारण, ये तो दोस्तों सभी से बन जाएगा। पहला है सूर्य की रोशनी नीली होती है, वायुमंडल में उपस्थित धूल आदि के कणों द्वारा सौर किरणों का प्रकीर्णन, प्रकाश परावर्तन या फिर प्रकाश का अपवर्तन। तो दोस्तों जल्दी बताइए, आकाश के नीले दिखने का जो आपका मुख्य कारण है वह है वायुमंडल में उपस्थित धूल आदि के कणों, कणों द्वारा सौर किरणों का प्रकीर्णन, यानी कि जो आपका यहाँ पर सेकंड ऑप्शन है वह सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, तेज गति से आता हुआ वाहन हार्न बजाता है तो उसका पिच क्या होता है, ये पूछ रहा है। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। उतना ही सुनाई देता है, अधिक सुनाई देता है, कम सुनाई देता है, पहले कम और फिर अधिक सुनाई देता है। इसका आंसर अगर किसी स्टूडेंट को पता है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। तेज गति से एक आता हुआ वाहन हार्न बजाता है तो उसका पिच क्या है, तो जल्दी बताइए। इसका आंसर दोस्तों अधिक सुनाई देता है, यानी कि जो आपका सेकंड ऑप्शन है वह सही है। तो दोस्तों हम यहाँ पर अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। सूती और ऊनी रेशों में अंतर ज्ञात किया जा सकता है छूकर, जलाकर, एन ए ओ एच से क्रिया करके या फिर एच एस ओ से क्रिया करा के। तो दोस्तों सूती और ऊनी रेशों में अंतर ज्ञात आप पता है दोस्तों जलाकर पता चल सकता है। सूती और ऊनी रेशों में अंतर अगर आपको ज्ञात करना है तो अधिकतर लोग यहाँ पर दोस्तों जो आंसर लगा रहे होंगे छूकर। तो दोस्तों एक बार हम इसे नेट पर भी सर्च कर लेते हैं और इसका आंसर एक हमें वेबसाइट मिली है एम सी क्यू बॉडी हिंदी। तो इसमें दोस्तों हम देख लेते हैं इस प्रश्न को ताकि हमारा डाउट खत्म हो जाए। सूती और ऊनी रेशों को अंतर किया जा सकता है। तो दोस्तों अगर हम यहाँ पर जलाकर क्लिक करते हैं तो ये हमारा आंसर जो है सही है। तो दोस्तों हम यहाँ पर वापस से अपने प्रश्न पे आए हैं तो आपकी जो शंकाएँ हैं वो दूर हो गई होंगी, तो आप सर्च भी कर लीजिएगा। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर है वह है जलाकर, यानी कि सेकंड वाला जो है वह सही है। अगला जो आंसर है, बर्फ पर दाब बढ़ने से उसका गलनांक जो है दोस्तों घट जाता है, याद रखिएगा। गर्मियों में सफेद कपड़े क्यों पहने जाते हैं? ऊष्मा के बुरे अवशोषक हैं, सस्ते होते हैं, आकर्षक होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सभी को पता ही चल गया होगा कि ऊष्मा के बुरे अवशोषक हैं, यानी कि गर्मियों में सफेद कपड़े इसलिए पहनते हैं क्योंकि ये जो हैं ऊष्मा के बुरे अवशोषक हैं।
अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से गलत कथन कौन सा है? लोहा पानी में डूब जाता है, ये तो सबको पता है। लकड़ी पानी पर तैरती है, पारा पानी पर तैरता है, पारे में लोहा तैरता है। दोस्तों ये तो आपको समझ में आ गया होगा। तो हमारा सही आंसर जो है पारा पानी पर तैरता है। तो ये जो दोस्तों आपका जो सही आंसर है वह थर्ड वाला है, आप याद रखिएगा। लेकिन यहाँ पर हमारा गलत पूछा था तो ये गलत ही है, यानी कि पारा पानी पर तैरता है, ये गलत है। लोहा पानी में डूब जाता है, ये सही है। लकड़ी पानी पर तैरती है, ये भी सही है। लो पारे में लोहा तैरता है, ये तो आपका जो आंसर है थर्ड वाला सही है। संतरे में कौन सा विटामिन अधिक होता है, ये सबको पता है दोस्तों, विटामिन सी जो है संतरे में अधिक पाया जाता है। अगला जो क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन के सामने, चमगादड़ अंधेरे में भी उड़ सकते हैं क्योंकि उन्हें सहायता प्राप्त होती है अल्ट्रासोनिक वेब से, वेब से। जो आपका सेकंड ऑप्शन है वह सही है। याद रखिएगा, एक अच्छा क्वेश्चन है आपका ये कि चमगादड़ अंधेरों में उड़ सकते हैं क्योंकि उन्हें अल्ट्रासोनिक वेब से सहायता प्राप्त होती है। अगला जो क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम किस खनिज से प्राप्त की जाती है? मोनानाइट, एंथ्रासाइट, बॉक्साइट या फिर थोरियम। तो यहाँ पर जो आपका बॉक्साइट है उससे एल्यूमिनियम खनिज प्राप्त की जाती है। अगला जो क्वेश्चन है, ब्लैक होल क्या है? नहारी, निहारिकाएं हैं, उल्काएं हैं, सूर्य के धब्बे हैं या फिर इन तीनों में से कोई भी नहीं। तो दोस्तों ये आपका क्वेश्चन है, जल्दी बताइए ब्लैक होल क्या है। तो यहाँ पर जो है एक इन तीनों में से जो आंसर है कोई भी नहीं है। तो आपको मैं बता देता हूं ब्लैक होल क्या है। तो दोस्तों हम यूं कहें कि ये ब्लैक होल एक शक्तिशाली गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र वाली ऐसी खगोलीय वस्तु है जो अपने तरफ खिंचाव करती है, वह जो है ब्लैक होल कहलाता है। जल में स्थायी कठोरता का कारण है magnesium carbonate, calcium chloride, zinc chloride या फिर कैल्शियम कार्बोनेट। तो जो आपका सेकंड ऑप्शन है वह सही है दोस्तों, जल में स्थायी कठोरता का कारण कैल्शियम क्लोराइड होता है।
कैलोरी की मापन इकाई क्या है? ऊष्मा, ठोस, तरल या फिर ध्वनि। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपकी ऊष्मा है वह कैलोरी की मापन इकाई है। सूर्य उदय होते समय व डूबते समय लाल क्यों दिखाई देता है? ये दोस्तों आप लोगों ने क्वेश्चन बार-बार कहीं ना कहीं पढ़ा होगा। विकिरण के कारण, जल वाष्प के कारण, धूल के कण के कारण या फिर प्रकीर्णन के कारण। तो दोस्तों सूर्य लाल इसलिए दिखाई देता है वह प्रकीर्णन के कारण। जो आपका फोर्थ ऑप्शन है वह सही हो जाएगा। घरों में विद्युत संयंत्र जोड़े जाते हैं श्रेणी क्रम में, समानांतर क्रम में, मिश्रित क्रम में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो घरों में विद्युत संयंत्र जोड़े जाते हैं वे आपके समानांतर क्रम में जोड़े जाते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वह है आपका लोहे में जंग लगना एक क्या है? भौतिक क्रिया, रासायनिक क्रिया, सामान्य क्रिया या फिर इन तीनों में से कोई भी नहीं। तो लोहे में जंग लगना एक रासायनिक क्रिया है। विद्युत बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? विद्युत बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? क्रोमियम का, टंगस्टन का, तांबा का या फिर जस्ता का। तो ये जो है टंगस्टन का बना होता है। आपका जो सेकंड ऑप्शन है वह सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, आपका केटली में पानी का गर्म होना किसका उदाहरण है? चालन का, संवहन का, विकिरण का या फिर संघनन का। ये आपके सामने चार ऑप्शन है दोस्तों, जल्दी से बताइए कि ये जो केटली में पानी का गर्म होना किसका उदाहरण है, जल्दी बताइए। तो जो ये आपका सही आंसर है संवहन, यानी कि आपका ये सेकंड वाला जो है वह आंसर सही है। केटली में पानी का गर्म होना उदाहरण संवहन का उदाहरण है।